आपका स्वागत है हमारे चैनल एजूकेशनल क्रामती में दोस्तों आज हम यहां चर्चा करने वाले हैं आपके लिए एक महतपूर बिंदू पर आप SPM हुसंगावाद के जूनियर आफिस असिटेंट और जूनियर टाइम कीपर के जूटेंट हैं दोस्तों जिनका सेलेक्शन हो चुका है पेपर कौलिफाई कर चुके हैं आप टाइपिंग टेस्ट होने माला है तो दोस्तों उनके लिए यहां पर एक सुचना देने वाले हैं इसके लाबा आप एक सर्वे हमारे दोरह कर आ आ गया उसमें भी एक रिजल्ट आया है उसके बारे में आप से चर्चा करेंगे और आपकी जो टाइपिंग डेट है उसके बारे में भी आपको महतपूर जायन कारी देने का प्रियास करेंगे चलिए दोस्तों यहाँ वीडियो सुरू करते हैं दोस्तों इस परकार से आपका रिजल्ट आया था उसके बाद से काफी समय हो चुका है और यदि आप टाइपिंग कर रहे होंगे दोस्तों काफी आच्छी आपकी टाइपिंग आ रही होगी लेकिन दोस्तों यहाँ आपको बता दे आपको यहाँ पर काफी डाउट थे उनको थोड़ा क्लियर करने के प्रियास करेंगे कि दोस्तों आपको यहाँ टाइपिंग में जो है आपका टाइपिंग जो स्किल टेस्ट होगा वो सिरफ कौलिफाइड टेस्ट है काफी लोग कमेंट आते हैं उसमें आपको बता दें कि दोस्तों आपका सिर्फ यह qualifying test है इसमें आपका cut-up जो है मैं आपके paper से ही बनने वाला है इसके लावा आपका timing test 10 minute का होगा हिंदी या English दोनों मैं किसी एक में आपका होगा और इनकी speed calculation है वो same ही होगी इसके लावा जो है आपके center जो है आपको भोपाल, इंदोर, उचेन, जबलपूर या गॉलियर में से कोई भी मिल सकता है इसके लावा आपका paper हुआ था दोस्तों आपको paper जो है 200 number का हुआ था तो आपका cut-off जो है काफी लोग cut-off के बारे में बोलते हैं दोस्तों आपका cut-off जादा ही जाएगा क्योंकि दोस्तों आपका paper का pattern जो दिख रहा है उसमें जो है आपको यहां general science, general awareness, English दोस्तों यह 120 number के लगवर ऐसा पोर्सन था जिसमें कि आपको time की ज़्यादा जरूवत नहीं पड़ी होगी इसके लावा जो है आपका paper का level जो रहा था उसे साफ से दोस्तों आपका 130 के ऊपर ही यहां पर cut-off रहने वाला है इसके लावा दोस्तों यहां पर बात करें आपकी post की तो आपका junior office student और typing keeper आपके लिए जो है यहां पर आपका typing टेस्ट कराया जाएगा, skill test कराया जाएगा जिसके लिए दोस्तों आपकी बहुत सारी student यहां पर हो सकता है typing की spirit ना मालू हो तो यहां पर English के लिए आपको 40 word per minute चाहिए और Hindi के लिए यहां पर 30 word per minute चाहिए और इसी परकार से time keeper को भी यहां इसी range में आपको रखना होगा इसके लावा दोस्तों यहां आगली बात करन है तो दोस्तों यहां पर आप जरूर सुन लें आप यदि इस criteria में आ रहा है पहले तो आप यहां पर 25 से 30 के बीच यहां बैरी कर रहा है तो दोस्तों यहां पर आपके पास समय है आपका typing test जो है दोस्तों 15 December 15 December के बाद ही होने वाला है यहां आपके पास एक महने का समय है दोस्तों आप अभी भी आज से भी practice शुरू करते हैं तो दोस्तों यहां पर आप बिल्कुल cover कर पाएंगे इस कलाबा दोस्तों आगा में देखें तो दोस्तों यहां पर आप देखें है तो 40 बात करें आपकी 35 से 40 के बीच इस पीड आ रही है दोस्तों 16% student है यहां पर और student की स्पीड यहां पर 45 से प्लस में दिखाई दिए दोस्तों 45 से प्लस में जिसकी स्पीड आ रही है दोस्तों वह अपनी स्पीड में accuracy maintain करने का प्रयास करें इसके लाबा एक और आपको बताएंगे कि दोस्तों हमारे चैनल पर यहां पर वीडियो डला है जिसमें कि आपकी typing test का जिस प्रकार से माहूल होगा उस समय जो आपकी typing आवा जाती है उससे भी दोस्तों काफी लोगों की speed यहां पर कम हो जाती है तो दोस्तों इस test को लगा के देखिए मैं आप headphone लगाई है आपका sound लगाई है और आप speed करके देखिए आपकी इसके बाद भी speed अच्छी आ यहां पर तो दोस्तों आपके बारे में बात करें कि दोस्तों काफी student है जो कि यहां पर Hindi में भी जो है दोस्तों बहुत अच्छी progress देखने को मिली है यहँ पर 57% student यहां पर 35 से ऊपर है जो कि अच्छी बात है और इनको भी यही कहना चाहेंगी कि दोस्तों जो sound बाला पेडियुक ही कि यहां पर प्राइबा यहां पर झाधन है झाल में आसफसंति में द्यान दे काफी practice करें अभी आपके पास काफी समय है practice के लिए कुछ speed बढ़ाने के लिए कुछ video भी हमारे दौरा डाला गया है उस video को देख लें सायद टिप्स से आपका कुछ फायदा हो पाए बाकि जो बाकि जिनकी speed 20-30 के बीच है तो दोस्तों यहाँ पर आपके पास सम पर दे देंगे इस वीडियो में आपको sound लगाना है उसके बाद practice करना है 10 minutes का आपका typing test ही होने वाला है इस कलावा दोस्तों इस वीडियो को देख लीजेगा जिससे कि आपके कुछ typing की speed को बढ़ाने के लिए कुछ आपको tips दिए गया है आप इस video को भी देख सकते हैं इस इस वीडियो को इस वीडियो को भी आपको सुनाएंगे इस कलावा दोस्तों यहाँ पर यहाँ पर रॉयल जी के जौरा पूछा गया है कि इसकी speed क्रेंटर होती तो net speed यहाँ पर मांगी जाती है और की stock यहाँ बर्ड में आपका सो होता है result इस कलावा दोस्तों आपकी हिंदी टाइपिंग हिंदी टाइपिंग के लिए जो है आपको कोई भी point font पे आप कर सकते हैं यहाँ पर रेमिंटें गिल भी चल जाएगा यह हमारे दोरा पूछ लिया गया है आप और call recording सुन ली जिगा इसका लावा दोस्तों यहाँ पर रिचा जी के दोरा दूसरा comment भी किया गया है जिसमें भी font के font ही पूछा गया है इसका लावा दोस्तों यहाँ पर हिंदी टाइपिंग में comment font के बारे में पूछा गया है काफी लोगों के दौरा तो उनके दौरा उनको जो doubt है यहाँ पर clear हो गया है यहाँ पर आप कुरुतुदेब भी कर सकते हैं यहाँ देमिंटन गिल्ड पे भी कर सकते हैं यहाँ पर सारे font यहाँ पर अलाव है इसका लावा दोस्तों यहाँ पर आगे देखें तो आपके आप जिसे प्रतार से आपका competition है जूनिर और टाइम कीपर के लिए जूनिर टाइम कीपर के लिए चार पोश्ट है यहाँ पर तीन जन को यहाँ पर चुना गया है इसके लावा बात करें आपकी office assistant की तो office assistant की आर्ट पोश्ट है दो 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 पोश्ट आपकी जनरल की GWS की SC की और OBC की दो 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 पोश्ट है और इन पोश्ट पर जो candidate select किये गया है तो GWS पर 61 candidate select किया है जनरल पर exit है OBC पर 124 candidate है SC पर 200 candidate की की महर दोरा call recording सुना देते हैं जिसमें की आपको जानकरी मिल जाएगी कि आपका typing test कब होने वाला है चलिए दोस्तों ले चलते हैं SPM Recruitment Center से बोल रहे हैं सर यह जो आपका रेजल्ट आया था junior office assistant और junior timekeeper तो तो इसका typing test सर कब तक होगा अब नेक्स्ट मुंत मांगी जलो आप December media December end सर दिसम्बर मेडिया end Sir इसमें वह ताइपिं के फॉंट पता चल पाइगे है हिंधी सब हैं मतलब रहे हैं मतलब मंगा Remington Gill भी चले गा ने ואל़र क्या होगा था क्या होगता था महांपासर कुर्ती दिएव डिया दिया था में नेही हैं है सब भी गे सब तो December media end sir झाल झाल